Hello everyone, welcome to my channel Study with Notes. This is Khushi and आज का जो हमारा टॉपिक है वो अलाइड बिजनेस लॉ का या फिर आपका कोई भी सब्जेक्ट है उस पर अगर आपका Foreign exchange management act 2000 है या फिर जिसको हम 2000 की जगह पर हम 1999 बोलते हैं, जिसे हम इन शॉर्ट fema बोलते हैं, तो ये जो टॉपिक है ये आज हम कवर करेंगे। ये जो टॉपिक है ये सिर्फ अलाइड बिजनेस लॉ का नहीं है। अगर हम बिजनेस एनवायरनमेंट करें, बिजनेस लॉ करें, तो वहाँ पर भी क्या है, हमारा Foreign exchange management act बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है। And firstly I just want to say a very big thank you to my followers, my subscribers and वो लोग जिन्होंने मुझे कमेंट करके बार बार बोला कि Foreign exchange management act पे वीडियोस बनाओ, वीडियोस बनाओ, तो thank you so much and really apologise कि मैंने आपको इतना वेट करवाया। बहुत से मैसेज आ रहे थे कि वीडियो बनाओ बनाओ बनाओ, तो आज बना रही हूँ मैं। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है कि Foreign exchange management act 2000, ये जिसे हम 1999 बोलते हैं। अब देखो, सबसे फर्स्ट यही चीज़ कि 1999 क्यों बोलते हैं और 2000 क्यों बोलते हैं, क्योंकि जब uh, 1999 में जो था इसको अप्रूव मिल गया था, लेकिन 2000 में ये एप्लीकेबल हुआ था, इसलिए इसे 1999 और 2000 भी बोला जाता है। अब इसका नाम समझते हैं, फॉरेन एक्सचेंज। फॉरेन एक्सचेंज मतलब कि हमारी जो करेंसी है उसको जब हम फॉरेन करेंसी से चेंज करते हैं तो उसे बोलते हैं हम फॉरेन एक्सचेंज, या हम बोल सकते हैं फॉरेन करेंसी क्या होती है, और इसमें और भी बहुत सारी जो आइटम्स होती हैं उसको इंक्लूड किया जाता है। और मैनेजमेंट क्या होता है, मैनेजमेंट मतलब कि मैनेज करना, किसी भी चीज़ की प्रबंधन करना, उसको हमें क्या है, उसको बैलेंस करके रखना है। अब जो मैनेजमेंट होती है, फॉरेन एक्सचेंज होता है, वो दो तरीकों से होता है, या तो वो इनफ्लो होगा या फिर आउटफ्लो होगा। या तो हमारी तरफ से फॉरेन करेंसी जो है वो जाएगी या हमारी हमारी तरफ आएगी, तो उसे हम बोलते हैं इनफ्लो, जब हमारी तरफ फॉरेन एक्सचेंज आता है, और जब हमारी तरफ से जाता है तो उसे हम बोलते हैं आउटफ्लो। अब ये पूरा जो चैप्टर है, ये जो पूरा एक्ट है, इसके अंदर 49 सेक्शंस हैं, ठीक है, 49 सेक्शंस है। और fema के से पहले, fema से पहले जो इसका इसका जो पुराना नाम है वो है fera, foreign exchange regulation act, ठीक है। तो इसको भी हम स्टडी करेंगे, Foreign exchange regulation act को इन शॉर्ट इसका हम डिफरेंस करेंगे आज की वीडियो में। तो देखो, Foreign exchange management act क्या कहता है, introduction. Foreign exchange management act 1999 या 2000, ये वो एक्ट है जो कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने, it is an act of parliament of India, ये एक्ट है पार्लियामेंट ऑफ इंडिया का। और इसमें क्या किया गया, इसमें कंसोलिडेट किया गया है और अमेंड किया गया है इस लॉ को। कंसोलिडेट किया और अमेंड कैसे किया, क्योंकि इससे पहले जो था वो fera था, Foreign exchange regulation act था, इसीलिए उसकी अमेंडमेंट को बोला जाता है कि अमेंड किया गया इस लॉ को रिलेटेड टू फॉरेन एक्सचेंज। पहले भी फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड था और आज भी फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड है, इसलिए ये कंसोलिडेट है एंड अमेंडेड है to relating to the law and related to the foreign exchange with the objective. इसका सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमारी जो भी एक्सटर्नल ट्रेड है, हमारा जो फॉरेन ट्रेड है, फॉरेन हमारा बिजनेस है, इंटरनेशनल बिजनेस है तो उसको हमें क्या करना है, फैसिलिटेट करना है। उसकी जो पेमेंट्स होती हैं, उसकी आ, कोई भी ट्रेड है और पेमेंट्स है, उसको क्या करना है, हमें फैसिलिटेट करना है। किस लिए फैसिलिटेट करना है, ताकि जो भी हमारी फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है इंडिया में उसकी हम ऑर्डरली डेवलपमेंट कर सकें, उसको प्रमोट कर सकें, उसको मेंटेन कर सकें। तो इसको इन शॉर्ट देखो पूरी लाइन को एक साथ बोला जाता है, क्या बोलते हैं, to consolidate and amend the law related to the foreign exchange with the objective of facilitating external trade and payments for promoting, किस चीज़ को प्रमोट करने के लिए कि ऑर्डरली डेवलपमेंट हो एंड मेंटेनेंस हो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट की इंडिया में, ठीक है। उसके बाद देखो जो हमारी इसमें कंट्रोलिंग अथॉरिटी और implementing authority, two main authorities इसमें होती हैं। जो इसमें कंट्रोलिंग अथॉरिटीज़ होती हैं उसे हम आरबीआई बोलते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो कि सेंट्रल बैंक है इंडिया का, और सीजी, सीजी मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। नेक्स्ट इसमें इम्प्लीमेंटिंग अथॉरिटी होती है। इम्प्लीमेंटिंग अथॉरिटी को एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी भी बोला जाता है, जिसे हम डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट बोलते हैं या फिर जिसको इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट बोला जाता है, इन शॉर्ट इसे ईडी बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहता है कि इसमें दो सेक्शंस होते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सेक्शन नंबर 46 एंड सेक्शन नंबर 47। सेक्शन 46 क्या करता है, पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि वो क्या है, रूल्स को बना सकता है। तो यहाँ से हमें ये पता चला रूल्स कौन बनाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर कौन देता है, सेक्शन 46 देता है कि वो क्या कर सकती है, रूल्स को बना सकती है। फिर क्या कहता है कि हमारा सेक्शन नंबर 47 वो क्या करता है, वो एम्पावर देता है किसको, आरबीआई को, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, सेंट्रल बैंक को, कि वो क्या करे, रेगुलेशंस को बनाए। तो हमें यहाँ से पता चला कि जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट है वो रूल्स को बनाती है और जो आरबीआई है वो रेगुलेशन को बनाती है, और इनको पावर कौन देता है, सेक्शन 46 एंड सेक्शन 47। अब नेक्स्ट क्या कहता है कि हिस्ट्री क्या है या फिर ओरिजिन क्या है fema की। तो fema की हिस्ट्री और ओरिजिन मतलब इसकी शुरुआत कहाँ से हुई। तो सबसे फर्स्ट इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, जब fera था, fera को बदल के क्या किया गया, fema लाया गया। Foreign exchange रेगुलेशन एक्ट को हटा के Foreign exchange management act लाया गया। तो इसको देखो इन डिटेल पढ़ते हैं कि इसकी हिस्ट्री क्या है fema की। तो जो Foreign exchange management act था उसको 1999 कहा जाता है और इसको जो इंट्रोड्यूस किया गया था वो 1990 में किया गया था, 1990 में, ठीक है। 1990 में इसको सबसे फर्स्ट इंट्रोड्यूस किया गया था और उसके बाद 1999 में इसको पास कर दिया गया था। लेकिन ये इम्प्लीमेंट कब हुआ था, 2000 में। अब देखो तीन इसमें ईयर्स आए, द फर्स्ट इज 1990। 1990 में क्या हुआ था, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। 1999 में इसको पास कर दिया गया था और 2000 में इसको इम्प्लीमेंट किया था। तीनों ही ईयर्स आपको याद रखने ज़रूरी हैं। तो इम्प्लीमेंट किया गया था 2000 में, लेकिन इसको साथ साथ क्या कहा जाता था कि ये जो है वो एक्ट फोर्स में कब आया, कम इनटू द फोर्स, ठीक है। जब फोर्स में आया था वो भी क्या है, 2000 में आया था। इसकी डेट भी याद रखना, फर्स्ट जून, फर्स्ट जून 2000 में ये कम इनटू द फोर्स मतलब कि फोर्स में आ गया था, इंप्लीमेंट हो गया था।
all the India. ठीक है, उसके बाद जो fera है, अब fera की क्या चीज़ है कि fera को बदल के हमने क्या किया, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट को बदल के हमने Foreign exchange management act लाया था। जो Foreign exchange regulation act है वो कब था, 1973 का है, और जो हमारा Foreign exchange management act है वो 1999 का है। ठीक है, उसके बाद देखो वही चीज़ जो मैंने आपको पीछे अभी इंट्रोडक्शन में बताई थी कि ये एक्ट क्या है, ये एक्ट किस लिए बनाया गया, ताकि हम कंसोलिडेट कर सकें और अमेंड कर सकें उस लॉ को जो कि रिलेटेड टू किससे रिलेटेड है, फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता था, इसका ऑब्जेक्टिव या इसका एम, सबसे बड़ा जो इसका उद्देश्य होता था वो क्या था कि जो भी ट्रेड और पेमेंट हो रही है एक्सटर्नल, हमारी फॉरेन के साथ जितनी भी ट्रेड्स और पेमेंट्स हो रही हैं उसको फैसिलिटेट किया जा सके। क्योंकि देखो 1991 में क्या हुआ था, 1991 में एलपीजी पॉलिसीज को फॉलो किया गया था। एलपीजी पॉलिसी में क्या किया गया था कि जितने भी एल मतलब लिबरलाइजेशन, लिबरलाइजेशन मतलब कि जितने भी अननेसेसरी रूल रेगुलेशंस हैं उनको हटा दिया गया था। Private, P for privatisation, privatisation में क्या हुआ था कि जो भी पब्लिक कंपनीज थी, पब्लिक एंटरप्राइजेस थी, तो उनको प्राइवेट में कन्वर्ट कर दिया गया था। उसके बाद जी फॉर ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन मतलब कि हमारी जो इकॉनमी है, हमारी जो इंडिया है, उसको इंटीग्रेट कर दिया था, जोड़ दिया गया था विद द फॉरेन कंट्रीज। तो यहाँ पर देखो जब भी ये चीज़ें आती हैं तो हमें क्या है, जब भी हम ग्लोबलाइजेशन कर रहे हैं, मेन ग्लोबलाइजेशन है, तो ग्लोबलाइजेशन जब भी करेंगे तो हमें क्या है, हमें फॉरेन कंट्रीज के साथ इंटीग्रेट किया गया। तो यहाँ पर हमें ज़रूरत है फॉरेन एक्सचेंज की, एक ऐसे एक्ट की ज़रूरत है जो हमें क्या है फैसिलिटेट करे फॉरेन के साथ एक्सचेंज करने के लिए, फॉरेन के साथ ट्रेड करने के लिए, फॉरेन के, फॉरेन की टेक्नोलॉजी को यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पर ग्लोबलाइजेशन की वजह से क्या है, इस हमारे एक्ट में अमेंडमेंट हुई थी और ये इसी चीज़ को फैसिलिटेट करता है कि हमारे जो फॉरेन फॉरेन ट्रेड थे, एक्सटर्नल ट्रेड थे या एक्सटर्नल पेमेंट्स थी, तो उनको फैसिलिटेट किया जा सके। एक चीज़ और यहाँ पर आती है कि ये मुझे इंटरनेट से सही नहीं मिला, आप लोग एक बार थोड़ा ट्राई ज़रूर करें इंटरनेट से, इस चीज़ पे मेरी बात पे रिलायबिलिटी ना रखें, क्योंकि यहाँ पर मैंने जब किया था तो मुझे मिला कि जो fera और fema है वो दोनों ही एग्जिस्टेंस में नहीं है, दोनों को ही नहीं माना जाता, लेकिन fema में भी होगा, मेरे अकॉर्डिंग होना चाहिए, लेकिन मुझे इंटरनेट से ये चीज़ नहीं मिली। आप थोड़ा ट्राई करें और इस बात को अगर आपको कुछ पता है या आप कुछ फाइंड आउट करते हैं, आपको पता लगता है, तो आप मुझे ज़रूर बताएं कि fera तो नहीं है, इस fera को तो हटा के हमने fema मिला दिया, तो fema एग्जिस्टेंस में है या नहीं है, तो मुझे थोड़ा इसके बारे में बताना। अब देखो सेकंड जो fera और fema का हम डिफरेंस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम करते हैं features and objectives of FEMA act. देखो salient features of foreign exchange management act क्या कहता है कि Foreign exchange management act जो है उसे रिप्लेस किया गया था fera की जगह पर। देखो Foreign exchange regulation act क्या था, हमारा नाम जो सिर्फ चेंज हुआ है वो यहाँ से एम से आर आया है। आर क्या मतलब क्या था कि रेगुलेशन करना है, रेगुलेशन मतलब कि किसी भी चीज़ को जो फॉरेन एक्सचेंज है उसको रेगुलेट करके रखना है ताकि कोई पर्सन एक्स्ट्रा यूज़ ना करे। लेकिन यहाँ पर क्या है, मैनेजमेंट करनी है, मतलब ये जो है fema जो है वो लिबरल है और जो fera जो था वो स्ट्रिक्ट था। तो यहाँ पर जो fera है उसको चेंज करके हमने क्या किया, fema लेके आए, जो कि एम्फेसिस करता था, जो जो कि फोकस करता था किस चीज़ पे कि मैनेजमेंट करनी है फॉरेन एक्सचेंज की। मैनेजमेंट नाम से क्लियर है, Foreign exchange management act क्या कहता है कि ये एक ऐसा एक्ट है जो मैनेज करता है किसको, फॉरेन एक्सचेंज को, और रेदर देन किसके बजाय, रेगुलेशन करने के बजाय, क्योंकि जो ये फॉरेन एक्सचेंज था, रेगुलेशन एक्ट था, ये रेगुलेट करता था फॉरेन एक्सचेंज को, लेकिन जो हमारा Foreign Exchange Management Act है ये मैनेज करता है फॉरेन एक्सचेंज को। फिर क्या कहता है कि no person can deal, deal transfer foreign exchange other than authorised person. कहता है कि कोई ऐसा पर्सन, कोई अनदर पर्सन फॉरेन एक्सचेंज में डील नहीं कर सकता, एक ऑथराइज्ड पर्सन। हम आगे डेफिनेशन करेंगे तो हमें पता चलेगा कि ऑथराइज्ड पर्सन क्या होते हैं। होप सो सेकंड वीडियो हो गई हमारी जो डेफिनेशंस की, और उसमें देखो यही चीज़ बोलते हैं कि जो हमारे ऑथराइज्ड पर्सनस होते हैं वही सिर्फ हमारी जो फॉरेन एक्सचेंज में है उनमें डीलिंग कर सकते हैं, कोई और पर्सन नहीं कर सकता। तो वही चीज़ only authorised person can deal in the foreign exchange, any another person can not deal in the foreign exchange. Next क्या बोलते हैं कि हमारे जो Foreign Exchange Management Act है वो पावर देता है किसको, हम ये चीज़ पहले कर चुके हैं कि पावर देता है किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को, कि वो इम्पोज कर सकता है restriction on dealing the foreign exchange, कि जो भी Foreign Exchange Management Act है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को, सीजी को पावर देता है कि वो रिस्ट्रिक्शंस, बहुत सारे जो भी नेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस हैं वो लगा सकता है फॉरेन एक्सचेंज की डीलिंग के ऊपर, और जो फॉरेन सिक्योरिटीज़ है उनकी डीलिंग के ऊपर, पेमेंट के ऊपर, एंड टू एंड जो भी रिसिप्ट्स हैं फ्रॉम द आउटसाइड इंडिया, बाहर के जो लोग हैं, जो फॉरेनर्स हैं, या फिर हमारी फैमिली का कोई पर्सन फॉरेन में रहता है तो वो कितने पैसे भेज सकता है हमारी फैमिली की, फैमिली को, मतलब हम कितने उनसे रिसिप्ट कर सकते हैं, हम कितने उनको पेमेंट कर सकते हैं, फॉरेन सिक्योरिटीज़ क्या में हम कितनी डील, डीलिंग कर सकते हैं, कितनी हमारी फॉरेन एक्सचेंज में डीलिंग हो सकती है, तो वो सारी चीज़ क्या है, ये सारी जो पावर, पावर है वो fema ने किसको दी है, सेंट्रल गवर्नमेंट को दी है कि इस टाइप की जो भी रिस्ट्रिक्शंस है वो सीजी हमें क्या है इम्पोज कर सकता है। फिर क्या कहते हैं कि the act impose restriction on person resident in India on acquiring, holding and owning the foreign exchange, foreign security, immovable property abroad and on transfer of foreign exchange और सिक्योरिटी अब्रॉड। क्या कहते हैं कि ये जो एक्ट है वो रिस्ट्रिक्शन इम्पोज करता है उन पर्सन्स पर जो क्या करते हैं कि इंडिया में रहते हैं, रेजिडेंट इन इंडिया, इंडिया में रहते हैं, लेकिन वो आउटसाइड द इंडिया क्या करते हैं, एक्वायर कर देते हैं। एक्वायर मतलब कुछ खरीद लेते हैं, होल्ड करके रखते हैं किसी चीज़ को, किसको, फॉरेन एक्सचेंज को, फॉरेन सिक्योरिटी को, या फिर जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है, इमूवेबल प्रॉपर्टी जिनको हम मूव नहीं कर सकते, जैसे कोई बिल्डिंग है, प्लांट है, तो उस चीज़ को मूव नहीं कर सकते, तो वो इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ को अब्रॉड में होल्ड करके रखते हैं, उनको खरीदते हैं, तो उस चीज़ पे क्या है कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाती है जो ये fema एक्ट है। और साथ ही साथ हम ट्रांसफ़र करते हैं जो भी फॉरेन एक्सचेंज है, सिक्योरिटीज़ हैं, उनको ट्रांसफ़र करते हैं, उनके अंदर डीलिंग्स करते हैं, तो उसमें भी जो Foreign Exchange Management Act है वो रिस्ट्रिक्शन को इम्पोज करता है। फिर लास्ट क्या कहता है कि फॉरेन जो Foreign Exchange Management Act है वो फैसिलिटेट करता है किसको, ट्रेड को, एंड ऑल्सो प्रिवेंट करता है कि हम मिसयूज ना करें फॉरेन एक्सचेंज को। देखो Foreign Exchange Management Act बनाया ही क्यों गया, बनाया गया फॉरेन एक्सचेंज की जो हमारी फॉरेन ट्रेड था, फॉरेन पेमेंट्स थी, उनको रेगुलेट करने के लिए, उनको मैनेज करने के लिए और उनको फैसिलिटेट करने के लिए, ताकि कोई भी जो प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो।
जो कि पहले fera में हो रही थी। तो फैसिलिटेट करने के लिए ट्रेड में और साथ ही साथ प्रिवेंट करने के लिए कि जो भी हमारे फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड मिस यूज़ होते हैं तो उसका मिस यूज़ ना हो, हम किसी को भी फालतू में कोई फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड डीलिंग ना करें जब तक हम ऑथराइज्ड पर्सन नहीं है, या जो भी इसमें कंडीशंस होती हैं उसको फॉलो करें। नेक्स्ट अब हमारा आता है कि ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इस एक्ट के, foreign exchange management act के क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं या क्या ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, इसके क्या क्या हमारे पर्पस हैं। सबसे फर्स्ट क्या कहता है कि ये जो एक्ट है वो कंसोलिडेट किया गया है और अमेंड किया गया है the law related to foreign exchange. देखो कंसोलिडेट होता है मजबूत बनाना, ठीक है, मैंने यहाँ लिखा भी है मजबूत बनाना। पहले वाला जो आ, हमारा एक्ट था फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, वो इतना कंसोलिडेट नहीं था, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट चीज़ों को लिया लिया गया था, बहुत सारे सेक्शंस थे, उन सेक्शंस को हटा के जो अननेसेसरी सेक्शंस थे, अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस थी, उनको हटा के क्या किया, जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज का जो न्यू एक्ट है fema जो है उसे लाया गया। और इसी चीज़ को जो इसी को बोलते हैं कि अमेंडमेंट हुई है उस एक्ट में, fera से हम fema की तरफ आए तो ये क्या है, अमेंडमेंट है, मतलब उसे रिवाइज किया गया है। नेक्स्ट क्या कहता है कि to facilitate the external trade and payment, इसे हमने पहले ही कर लिया कि fera fema क्यों आया, क्योंकि हमें क्या है जो एक्सटर्नल ट्रेड है और एक्सटर्नल पेमेंट्स है उसको फैसिलिटेट करना था, उसको फैसिलिटेट करने के लिए आया है और ये fema की क्या है, ऑब्जेक्टिव है। नेक्स्ट क्या कहता है कि to promote orderly development and maintenance of foreign exchange market in the India. India में हमें क्या है फॉरेन एक्सचेंज की मार्केट को डेवलप करना है, प्रमोट करना है, उसको मेंटेन करके रखना है, इसीलिए क्या है हमारा जो foreign exchange management act है वो आया है। ये foreign exchange management act की ऑब्जेक्टिव है। फिर क्या कहता है कि to regulate the foreign capital in India and grow grow करना या डेवलप्ड करेंगे हम अपनी इकॉनमी को। कहते हैं कि जब तक फॉरेन कैपिटल हमारे इंडिया में नहीं आएगी, उसको हम अच्छे से रेगुलेट नहीं करेंगे, उसको यूज़ नहीं करेंगे, तो हमारी क्या है इकोनॉमी डेवलप नहीं हो सकती। इकोनॉमी के अंदर, हमारी इकोनॉमी के अंदर बहुत कम पैसा है। अगर फॉरेन के जो इन्वेस्टर है हमारे आ, हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट करेंगे, उसके बाद ही क्या है हमारी डेवलपमेंट हो सकती है। इसीलिए fema आया ताकि हमारी जो इकॉनमी है वो डेवलप कर सके, फॉरेन की जो कंट्री के जो इन्वेस्टर्स हैं वो हमारे पास क्या है पैसे को एज अ इन्वेस्टमेंट रख सकें। फिर क्या क्या कहते हैं कि to remove imbalance of payment and unfavourable balance of payment. देखो हमारी जो कंडीशन चल रही है वो ये है कि हमारा जो इम्पोर्ट है वो ज़्यादा है, हम बाहर की कंट्रियों से ज़्यादा चीज़ें मंगवाते हैं, जबकि हमारा एक्सपोर्ट बहुत कम है, हम बहुत ही कम चीज़ों को क्या है एक्सपोर्ट करते हैं। हमारा एट प्रेजेंट जो है इसे बोलते हैं इम्बैलेंस, हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा होना चाहिए और इम्पोर्ट कम होना चाहिए, नहीं तो हमारा कम से कम इक्वल तो होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या है इम्बैलेंस सिचुएशन चल रही है, इम्बैलेंस या फिर अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट की सिचुएशन चल रही है कि देखो अब हम इंपोर्ट ज़्यादा करवाएंगे तो हम पेमेंट भी ज़्यादा करेंगे और एक्सपोर्ट कम करवा रहे हैं मतलब हमारे पास पैसे कम आ रहे हैं फॉरेन से, तो हमारे पास क्या है जो रिजर्व होता है, जो भी हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होता है वो भी कम हो जाता है। और इसी चीज़ को दूर करने के लिए, इसी अनफेवरेबल कंडीशन को, इम्बैलेंस कंडीशन को क्या है दूर करने के लिए, रिमूव करने के लिए जो fema एक्ट है वो आया था। लेकिन अब तक इस सिचुएशन को दूर नहीं किया जा सका क्योंकि हमारा जो इम्पोर्ट है वो आज भी ज़्यादा है एक्सपोर्ट से। फिर क्या कहता है कि मोर ट्रांसपेरेंट लॉ। ट्रांसपेरेंट होता है कि पारदर्शी होना। पारदर्शी मतलब कि जो भी चीज़ है वो साफ है, स्पष्ट है, किसी भी चीज़ से, किसी भी पर्सन से, किसी भी चीज़ को नहीं छुपाया गया है। तो ये होता है कि ट्रांसपेरेंट लॉ, जितनी भी इस एक्ट में पॉलिसीज़ हैं, प्रोविजंस हैं या कोई भी डेफिनेशंस हैं, तो वो क्लियर कट है सबके सामने, ठीक है। तो इसीलिए क्या कहते हैं, बिल्कुल ही ट्रांसपेरेंट लॉ है, इसमें किसी भी चीज़ को कॉन्फिडेंशियल नहीं रखा गया है। फिर कहते हैं कि get a substantial increase in foreign reserves. अब देखो सबसे बड़ी चीज़ यही हुई, मैंने आपको बताया था कि जो फॉरेन एक्सचेंज का जो रिजर्व बना के रखना होता है, फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व अगर हम बात करें 1990 में तो हमारी इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी, जिसमें क्या हुआ था, हमारी जो 14 डेज़ का भी हम आने वाले दिनों में इंपोर्ट नहीं कर सकते थे, हमारे पास इतने पैसे नहीं बचे थे, हमारे पास इतना रिजर्व नहीं था कि हम आने वाले दिन में 14 डेज़ के लिए क्या है इंपोर्ट कर सकें। तो हमारी जो इकॉनमी थी वो बहुत ही डूबने के कतार पे थी। तभी क्या किया, जो वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, उन्होंने सजेस्ट किया हमारे इंडिया के गवर्नमेंट को कि आप लोग एलपीजी की पॉलिसी को लेके आओ। और इससे एलपीजी की पॉलिसी को लेके आने से जी से क्या हुआ, ग्लोबलाइजेशन हुआ। ग्लोबलाइजेशन की वजह से हमें fema एक्ट को लेके आना पड़ा और इसी की वजह से क्या हुआ, हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व था, फॉरेन की जो करेंसी का जो रिजर्व था वो क्या है, इंक्रीज हो पाया था। क्योंकि जितना ज़्यादा ये जो रिजर्व होगा वो होगा, उसी वजह से हम क्या है, जो हमारी एसेंशियल चीज़ें होती हैं उसको हम इंपोर्ट करवा पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहते हैं कि हमारी जो इंक्रीज हो जाए किसमें, the inflow of foreign currency and reduce the outflow of Indian currency. मतलब क्या कहना चाहता है कि इनफ्लो ऑफ फॉरेन करेंसी तो इंक्रीज हो जाए, मतलब कि हम क्या है एक्सपोर्ट ज़्यादा करें। जब हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे हम ज़्यादा चीज़ें बेचेंगे। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट मतलब एक्सपोर्ट बेचना और इंपोर्ट क्या है खरीदना, किससे, अनदर कंट्री से। जब भी हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे तभी क्या है हमारी फॉरेन करेंसी, हमारे पास इनफ्लो होगा, हमारे पास पैसा आएगा फॉरेन करेंसी का। तो यही कहता है कि जो fema है वो यही कहता है कि आपको क्या है एक्सपोर्ट को बढ़ाना है और आप जितनी भी इम्पोर्ट कर रहे हो उसको क्या है रिड्यूस करना है, ताकि आपका आउटफ्लो भी ऑटोमेटिकली क्या है रिड्यूस हो जाए। तो ये थे objectives and salient features of Foreign Exchange Management Act FEMA. अब हम चलते हैं उसी टॉपिक पे जो मैंने आपको पहले बताया था कि क्या डिफरेंस है between the Foreign Exchange Management Act and Foreign Exchange Regulation Act. देखो सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन जो एक्ट जो है वो पुराना एक्ट है और उसको अमेंड करके एक न्यू एक्ट लाया गया जिसे हम बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। ये मैंने आपको एक क्वेश्चन जो दिया है वो याद रखना कि जो फॉरेन fera है और fema है, मेरे अकॉर्डिंग जो fema है वो आज के टाइम में एग्जिस्टेंस में होना चाहिए, लेकिन मुझे नेट पे ये चीज़ मिली कि दोनों एग्जिस्टेंस में नहीं है, तो आप लोग इस पे ज़रूर थोड़ा रिसर्च करें, थोड़ा फाइंड आउट करें कुछ और मुझे भी ज़रूर बताएं, ठीक है। उसके बाद क्या कहते हैं, जो fera है person can be arrest without warrant. Fera मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट था। fera में क्या होता था कि किसी भी पर्सन ने अगर फॉरेन एक्सचेंज के बारे में सोच भी लिया, किसी को बोल भी दिया कि हाँ मुझे फॉरेन एक्सचेंज चाहिए, तो उसे क्या है अरेस्ट कर लिया जाएगा, वो भी बिना किसी वारंट के। और fema क्या होता था कि fema बहुत ही लिबरल एक्ट है, इसमें जितनी भी रेगुलेशंस थी, रूल रेगुलेशन थे, बहुत ही स्ट्रिक्ट जो चीज़ें थी उनको रिमूव कर दिया गया था। और इसमें ये कहा गया कि अगर एक पर्सन को अरेस्ट करना है तो आपके पास पहले वारंट होना चाहिए। अब देखो वारंट क्या होता है। वारंट होता है कि जब भी एक पर्सन बहुत ही सीरियस क्राइम करता है, बहुत ही क्रिमिनल टाइप का कुछ भी काम करता है, तो उसको क्या है बिना किसी वारंट के, बिना किसी पर्सन की परमिशन के, जो भी हायर अथॉरिटीज़ होंगी तो उनकी परमिशन के बिना क्या है अरेस्ट किया जा सकता है। मतलब वारंट के बिना अरेस्ट किया जा सकता है उस पर्सन को जिसने बहुत ही मेजर क्राइम किया है। और किसी ने छोटी मोटी चोरी कर ली या कुछ भी कर लिया तो वो क्या है एक नॉर्मल सा क्राइम है, जैसे हम सिविल क्राइम बोलते हैं, सिविल ऑफेंस बोलते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हमें वारंट की ज़रूरत पड़ती है। जब बहुत ही सीरियस क्राइम नहीं होता, एक छोटा सा क्राइम है, चोरी है या कुछ भी है, तो इतना सीरियस नहीं है, उसमें जब हमें वारंट मिल जाएगा कि इस पर्सन को क्या है अरेस्ट करो, पुलिस ऑफिसर्स को मिलते हैं वारंट, जब भी उन्हें मिल जाएगा कि हाँ इस पर्सन को क्या है अरेस्ट करना है, तभी वो अरेस्ट करेंगे। विदाउट वारंट उन्हें क्या है अरेस्ट नहीं किया जा सकता। इनके लिए क्या है विद वारंट होना चाहिए अगर क्या है fema है, और fera में क्या है विदाउट वारंट भी क्या है अरेस्ट किया जा सकता है। अब देखो जो डिफरेंस है between the fera and fema, इसको हम थोड़ा डिटेल में करते हैं। फर्स्ट क्या कहते हैं कि इसकी फुल फॉर्म ही बता दो। फुल फॉर्म क्या कहता है कि फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, जिसे हम fera बोलते हैं, और fema क्या है, ये है foreign exchange management act. जो fera है वो ओल्ड एक्ट है और जो fema है वो न्यू एक्ट है। इसे अप्रूव कब मिली थी? अप्रूव मिली थी 1973 में, और इसको अप्रूव कब मिली थी? 1999 में, ठीक है। और इसको जो fema fera है, इसको जो एग्जिस्टेंस में आया था, जब ये कम इनटू द फोर्स हुआ था तो कब आया था? 1 जनवरी 1974 में आया था। और जो fema है वो कब आया था? 2000 में आया था, ठीक है। हमने किया था इसका 1 जून 2000, ठीक है। उसके बाद क्या कहते हैं कि इसके प्रोविजंस क्या हैं या इसमें सेक्शंस कितने हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ जो fera था, जो पुराना एक्ट था, उसमें 81 सेक्शंस थे जो कि बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शंस थे। और इस ये कितने थे? ये 69 सेक्शन है जिसको 7 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है, कैटेगराइज किया गया है, ठीक है। तो इसमें देखो 81 थे और 49। तो यहाँ पर क्या है, जितने भी अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस थी, अननेसेसरी सेक्शंस थे जो बहुत ज़्यादा क्रिमिनल ऑफेंस को शो करते थे, या फिर जिसमें ये था कि अरेस्ट कर लो विदाउट विदाउट वारंट, तो उन चीज़ों को क्या है रिमूव कर दिया गया और 49 सेक्शंस ही रह गए। मतलब अननेसेसरी जो भी सेक्शंस थे उनको रिमूव कर दिया गया in the foreign exchange management act. तो यहाँ पर अब क्या कहते हैं कैटेगरी। अब इसकी जो कैटेगरी है वो मैंने आपको पहले ही बताया कि जो fera है उसमें क्रिमिनल ऑफेंस कहा जाता है कि अगर आपने फॉरेन एक्सचेंज का नाम भी ले लिया तो आपको क्या है एज अ क्रिमिनल जेल में डाल दिया जाएगा, जिसे हम क्या बोलते हैं ड्रैकोनियन एक्ट बोलते हैं, ठीक है। और जो हमारा foreign exchange management act है वो एक सिविल एक्ट है, इसे एक नॉर्मल सा एक्ट ऑफेंस माना जाता है, इसे इतना बड़ा ऑफेंस नहीं माना जाता है। अब देखो ड्रैकोनियन एक्ट मैंने नाम लिया, तो ड्रैकोनियन एक्ट क्या होता है कि इसमें क्या है आपको सीधा ही जेल में डाल दिया जाएगा अगर आपने कोई भी ऑफेंस कर दिया है रिलेटेड टू फॉरेन एक्सचेंज तो आपको नाइनटीन नाइन्टी नाइन से पहले आपको क्या करते थे, सीधा ही जेल में डाल देते थे। लेकिन यहाँ पे क्या है, आपकी बात को सुना जाएगा, आप क्या कहना चाहते हो, अगर आपका जो पॉइंट है वो सही है तो आपको जेल में नहीं डाला जाएगा। नेक्स्ट क्या कहते हैं, ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव इसमें क्या था कि रेगुलेट करना। मैंने आपको पहले ही बताया कि फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट मतलब कि रेगुलेट करना है, आपने कंट्रोल करना है फॉरेन एक्सचेंज को, मतलब कि फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड आपने किसी भी चीज़ को, फॉरेन करेंसी को आपने बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है, उसका ऑप्टिमम यूज़ करना है फॉरेन करेंसी का इंडिया में, ठीक है। और जो भी फॉरेन एक्सचेंज पेमेंट्स हैं उनको रेगुलेट करते हैं। बहुत ही कम ट्रेड में इन्वॉल्वमेंट होती थी फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट के टाइम में। और foreign exchange management act क्या कहता है कि आपको प्रमोट किया गया कि क्या करो, आप ट्रेड कर सकते हो, आप पेमेंट कर सकते हो फॉरेन एक्सचेंज में। और ये भी इंश्योर किया गया कि जो आपके रिजर्व्स होते हैं वो भी मेंटेन रहें। इंश्योर किया कि जो size of foreign exchange reserve है इन कंट्री वो भी मेंटेन रहे। देखो foreign exchange regulation act, foreign exchange management act में मैंने आपको पहले ही बताया जो रिजर्व का फंडा है वो क्या कहते हैं कि 1999 में वही क्राइसिस आ गए थे कि रिजर्व नहीं बचे थे, तो तब से उन्होंने क्या किया कि अगर जो क्राइसिस हैं वो ना आए इसीलिए हमें क्या करना है, हमारे जो रिजर्व्स हैं उनको बना के रखना है, ठीक है, ताकि आने वाले टाइम में किसी भी तरीके के दोबारा इकोनॉमिक क्राइसिस ना आए कि हमारे पास रिजर्व्स ही ना हो, फॉरेन एक्सचेंज ही ना हो कि हम आगे इम्पोर्ट कर सकें, क्योंकि बहुत सी ऐसी नेसेसरी चीज़ें हैं जिनको इम्पोर्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट क्या कहते हैं, रेजिडेंशियल स्टेटस। fera के अंदर जो भी एक पर्सन है वो कवर होता था एज अ सिटीजनशिप, ठीक है। अगर उस पर्सन के पास सिटी सिटीजनशिप है एक पर्सन के पास, तो उस पर्सन को fera के अंदर हम क्या है कवर करते थे। लेकिन यहाँ पर क्या कहता है कि एक पर्सन जो इंडिया में पिछले छः महीनों से रह रहा है तो उसको हम fema के अंदर कवर करते हैं। नेक्स्ट डिफरेंस का पॉइंट क्या कहता है कि पनिशमेंट। अगर हम कोई भी ऑफेंस करते हैं तो ऑफेंस इसमें कौन सा होता है, इसमें मेन ऑफेंस जो होता है उसे हम बोलते हैं क्रिमिनल ऑफेंस, कि आपने क्या किया, बहुत ही ज़्यादा क्रिमिनल ऑफेंस कर दिया, बहुत ही बड़ा ऑफेंस कर दिया है, तो इसमें क्या होगा, आपको बहुत ही हार्ड पेनल्टी मिलेगी और साथ ही साथ इम्प्रिजनमेंट होगी। और पेनल्टी का देखो दोनों चीज़ों में देखो पेनल्टी और इम्प्रिजनमेंट किस वे में होगी, तो जो पेनल्टी होगी वो आपको क्या कहता है कि आपने जितना भी फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड जितना भी आपने कोई ऑफेंस किया है, घपला कर दिया, तो उसके पाँच मल्टीप्लाई में, मल्टीपल बाय फाइव, फाइव टाइम्स आपको क्या है जो अमाउंट है एज अ पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। और इम्प्रिजनमेंट इसमें क्या कहते हैं कि आपकी जो इम्प्रिजनमेंट है, जेल है, वो होगी ही होगी। नो कंपाउंडिंग यहाँ पे मैंने लिखा है। नो कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, तो उससे पहले कंपाउंडिंग का मीनिंग समझो कि कंपाउंडिंग क्या होता है। कंपाउंडिंग का मतलब होता है कि अगर कोई भी जेल है, आप जेल नहीं जाना चाहते तो आप क्या कर सकते हो कि मेरे से फाइन ले लो, मैं जेल नहीं जाना चाहता, तो वो होती है कंपाउंडिंग। ये सिचुएशन होती है कई चीज कई आपके ऑफेंसेस ऐसे होते हैं जिसमें कहा जाता है कि जेल नहीं जाना चाहते तो आपके पास इतनी पेनल्टी है, आप इतना पे करो और आप क्या है जेल जाने से बच सकते हो। तो यहाँ पर लेकिन ये जो एक्ट है fera जो है, हम यहाँ पर fera की बात कर रहे हैं, जो fera है वो क्या कहता है कि हम कंपाउंडिंग नहीं कर सकते, आपकी जितनी पेनल्टी बनती है आपको उसको भी पे करना पड़ेगा और जितनी आपको इम्प्रिजनमेंट की पनिशमेंट मिलेगी वो भी आपको क्या है पूरी करनी पड़ेगी, आपको जेल भी होगी fera के अंदर। लेकिन fema, fema क्या कहता है कि आप अगर चाहें तो अपनी जो पेनल्टी है उसको टाइम पे पे करके, आपका जो फाइन है उसको टाइम पे पे करके आप इम्प्रिजनमेंट से बच सकते हैं। तो इसमें बोलते हैं जो कंपाउंडिंग है वो अलाउ है, मतलब कि आप जेल की जगह पर क्या है आप फाइन they सकते हैं और आप क्या है जेल से बच सकते हैं। तो इसमें सिर्फ पेनल्टी होती है, लेकिन अगर आप पेनल्टी पे नहीं करते with in the specific time तो आपको क्या है पे करनी पड़ती है, आ, तो आपको इम्प्रिजनमेंट जाना पड़ता है, मतलब जेल जाना पड़ता है। तो यहाँ पर क्या कहता है कि एक पर्सन अगर does not deposit the penalty within the 90 days, मैंने आपको बोला कि, कि कुछ टाइम लिमिट होती है, तो 90 डेज के अंदर अगर आप अपने आ, नहीं देते हो, फाइन नहीं देते हो, पेनल्टी पे नहीं करते हो, तो आपको क्या है जेल जाना पड़ेगा। इसमें पाँच टाइम फाइव टाइम्स था और इसमें क्या है थ्री टाइम्स है, ठीक है। मतलब कि जितना भी आपने जितना अमाउंट इन्वॉल्व है आपके क्राइम में, आपके ऑफेंस में, तो उसका तीन गुना आपको क्या है एज अ पेनल्टी पे करना पड़ेगा। फिर क्या कहते हैं रिजिडिटी रिगार्डिंग, रिजिडिटी कहते हैं कि यहाँ पर रिजिडिटी है रिगार्डिंग टू फॉरेन एक्सचेंज, कि आपको फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड बात तक नहीं करनी है, आपको ये बोलना तक नहीं है कि आपको फॉरेन एक्सचेंज चाहिए। अगर आपने इतनी बात भी बोल दी तो क्या है उस चीज़ पे भी क्या है पाबंदियाँ लगी हुई हैं। लेकिन यहाँ पर क्या कहते हैं कि आप बात कर सकते हो, आपको चाहिए आप मांग सकते हो, लेकिन आप फुल डिस्क्लोजर दो। डिस्क्लोजर मतलब आप बताओ कि आपको क्यों चाहिए, आपने क्या करना है फॉरेन एक्सचेंज का। अब देखो नॉर्मल पर्सन के पास फॉरेन एक्सचेंज देखने को नहीं मिलता, तो यहाँ पर क्या है डिस्क्लोजर दो और आप फॉरेन एक्सचेंज ले लो, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन डिस्क्लोजर दो कि आपको क्यों चाहिए। अगर आपका जो रीज़न है वो सही होगा तो आपको क्या है फॉरेन एक्सचेंज दे दिया जाएगा। नेक्स्ट क्या कहते हैं कि अप्रोच। अप्रोच देखो इसमें सबसे बड़ी चीज़ मैंने आपको बताया था कि जो ये एक्ट है वो बहुत ही स्ट्रिक्ट है और जो ये एक्ट है वो बहुत ही लिबरल है, बहुत ही जितनी भी स्ट्रिक्टनेस थी वो कम कर दी गई थी जब इसके जो सेक्शंस हैं उनको रिमूव किया गया था। तो यहाँ पर क्या है स्ट्रिक्ट है, रिजिड है, ये सारे सिनोनिम्स हैं, रिजिड है, रिस्ट्रिक्टिव है, कॉम्प्लेक्स है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होती है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल लगाया गया है गवर्नमेंट का। इसमें क्या है लीनियंट है, कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, बहुत कम रिस्ट्रिक्शंस है, फ्लेक्सिबल है, लिबरल है, सिंपल है। और जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस थी, जो कंट्रोल था गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट का, आरबीआई का, वो सारे जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको रिमूव कर दिया गया, कंट्रोल को रिमूव कर दिया गया। सारों को भी नहीं किया गया, कुछ एक रिस्ट्रिक्शन जो अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस थी उनको कम कर दिया गया। फिर क्या कहता है कि परमिशन ऑन द ट्रांजैक्शन, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हो तब आपको परमिशन लेने की ज़रूरत है या नहीं है। तो जो fera था उसमें सारी चीज़ों को मना था कि आपको कुछ करना ही नहीं है, अगर आपको फॉरेन एक्सचेंज में डीलिंग करनी है, आपको फॉरेन एक्सचेंज चाहिए, तो आपको पहले परमिशन लेनी होगी, उसके बाद ही आप कुछ कर सकते हो। मतलब पहले आपको सारी चीज़ें मना है कि आपको कुछ भी नहीं करना, लेकिन अगर आप करना चाहते हो तो आप परमिशन लो, उसके बाद कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर क्या कहता है fema में, कहता है कि आपको हर एक चीज़ परमिटेड है, आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन तब तक कर सकते हो जब तक आप क्या है किस कोई ऑफेंस ना कर दो और आपको मना ना कर दिया जाए कि आप ये चीज़ नहीं कर सकते, तब तक आपको सारी चीज़ें परमिट है। तो ये दोनों देखो, दोनों ही चीज़ें एक दूसरे के कंट्रेरी हैं। क्या कहते हैं कि यहाँ पर सारी चीज़ें पहले ही मना थी जब तक आपको परमिशन ना मिल जाए, लेकिन यहाँ कहते हैं कि आप सब कुछ कर सकते हो, आपको पहले ही परमिशन है, आप सब कुछ कर सकते हो, लेकिन जब तक आपको मना ना कर दिया जाए तब तक आप सब कुछ कर सकते हो, अदरवाइज जब आपको मना कर दिया गया तब उसके बाद आप वो चीज़ नहीं कर सकते। फिर कहते हैं permission of RBI. Permission of RBI क्या कहता है कि a person has to obtain permission from RBI with regard to transfer of funds related to external operations. कोई भी एक्सटर्नल ऑपरेशंस है, लाइक आपने बाहर इन्वेस्टमेंट करनी है, बाहर से आपने ट्रेड करना है, कोई सर्विसेज हैं, कोई आपने टेक्नोलॉजी मंगवानी है या कुछ भी करना है, एक्सटर्नल ऑपरेशन कोई भी आपको एक्सटर्नल से जो भी फॉरेन कंट्रीज है उनके साथ कोई भी काम करना है, तो उसमें क्या है, अगर आपको फंड की रिक्वायरमेंट है, कोई आपको पैसे चाहिए, ट्रांसफ़र करने हैं फंड्स या कुछ भी करना है, तो उसमें आपको सबसे फर्स्ट परमिशन लेने की ज़रूरत है आरबीआई से। लेकिन यहाँ पर कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है आपको प्री अप्रूवल लेने की, पहले अप्रूवल लेने की कि आपको कुछ काम करना है, कुछ आपको फॉरेन ट्रेड करना है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट करनी है, फॉरेन आपको टेक्नोलॉजी अपने इंडिया में मंगवानी है, तो यहाँ पर किसी भी तरह की कोई भी जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो नहीं है। आप प्री अप्रूवल लिए बिना ही अपने जो काम है उसको कर सकते हो, आपको परमिशन की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो इसमें देखो इसको बोलते हैं क्लोज्ड इकॉनमी। हमारी जो इकॉनमी थी वो 1991 से पहले, एलपीजी पॉलिसी आने से पहले जो हमारी इकॉनमी थी वो क्लोज्ड इकॉनमी थी। हमारी जो इकॉनमी थी वो शुरू हुई थी 1947 जब हम आज़ाद हुए थे, तब से हम क्लोज्ड इकॉनमी में शुरू हुए थे और 1991 तक रहे थे। क्योंकि 1947 से पहले 1946 जब हम आज़ाद हुए थे तो उससे पहले ब्रिटिश जो थे वो भी हमारा जो रॉ मटेरियल होता था उसे ब्रिटेन में भेजते थे और अनदर कंट्रीज़ में भी भेजते थे, और जो भी फिनिश्ड प्रोडक्ट्स होते थे उसको इंडिया में मंगवाते थे। तो तब उन्होंने हमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया। उसके बाद क्या हुआ, हमारी इकॉनमी ने सोचा, हमारी गवर्नमेंट ने सोचा कि जो बाहर के लोग हैं, बाहर के जो ब्रिटेन के हैं या कहीं के भी हैं, तो वो हमें एक्सप्लॉइट ज़्यादा करते हैं, इसकी वजह से हम क्या करें, हम हमारी इकॉनमी को क्लोज रखें, हम बाहर की इकॉनमी के साथ ज़्यादा लिंक ना रखें। लेकिन जब क्लोज इकॉनमी थी तब भी हमारे जो बहुत ही नेसेसरी जो चीज़ें होती थी तब भी इंपोर्ट करवाया जाता था और बहुत नेसेसरी चीज़ों को एक्सपोर्ट भी किया जाता था, लेकिन फुल बिल्कुल ओपन नहीं थी। लेकिन 1991 के बाद क्या है, बिल्कुल ओपन इकॉनमी हो गई थी और उसके बाद ही fema एक्ट को लाया गया था। फिर देखो स्कोप, स्कोप क्या कहते हैं कि जो हमारा स्कोप था वो बहुत ही ज़्यादा वाइडर था, बहुत ही ज़्यादा बड़ा स्कोप था, क्योंकि इसमें देखो हमने पहले यहाँ पर देखो कितना किया, हमारे पास जो सेक्शन थे वो 81 थे, मतलब एक एक चीज़ को क्या है इंक्लूड किया गया था हमारे fera में।
ठीक है, covering each and everything related to foreign exchange. लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, स्कोप को थोड़ा छोटा कर दिया गया। कैसे स्कोप को छोटा किया गया, हमारे जो सेक्शन 81 से कितने कर दिए गए, 49 कर दिए गए। और यहाँ पर क्या कहता है कि हमारा जो स्कोप था इसी के साथ छोटा हो गया और कुछ स्पेसिफिक ट्रांजेक्शन्स ही थी जिसको मेंशन किया गया था इस एक्ट में, जिसको कवर किया गया था इस एक्ट में। बाकी सारी जो ट्रांजेक्शन थी जो स्पेसिफिक नहीं थी, ज़रूरी नहीं थी, अननेसेसरी थी, तो उनको रिमूव कर दिया गया था। तो आज की वीडियो में इतना ही। आने वाली वीडियो में हम करेंगे कि हमारी जो एप्लीकेबिलिटी क्या होती है, अमेंडमेंट्स कितने हुए, जो डेफिनेशंस क्या है, बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, तो वो भी हम आने वाले टाइम में कवर करेंगे इसकी नेक्स्ट वीडियो में। सो, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो like my video, subscribe to my channel and don't forget to share this video with your friends, and, uh, thank you for supporting me very much. Thank you so much for listening me very carefully.